नमस्कार, ऑनलाइन स्कूल इंडिया पर आप लोगों के लिए लाइब्रेरी की स्पेशल current affairs की क्लास स्टार्ट कर दी गई है। तो आज की क्लास बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि इसमें से इतने सारे पॉइंट्स मैं आपके लेके आप लोगों के लिए लेके आया हूँ जो आने वाले एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। साथ में मैंने काफ़ी कुछ एनालाइज किया है, जो पीछे के जितने भी एग्जाम हुए वहाँ मैंने बहुत सारे एनालाइज किए और मेरे खुद के पर्सनल जो व्यू हैं उसमें आप लोगों को बता सकता हूँ कि बहुत सारे क्वेश्चंस जो हैं बहुत इजी तरीके से आए हैं एग्जाम में। और काफ़ी स्टूडेंट ये सोचते हैं कि यार ये बहुत हार्ड थे, लेकिन हार्ड नहीं थे क्योंकि हमने उसको एग्जैक्ट तरीके से नहीं पढ़ा, कुछ अच्छे से उसको नहीं समझा, तब जाके आप लोगों को ये क्लियर नहीं होता कि ये current affairs का क्वेश्चन हार्ड था या ईजी था। ओके, लेकिन हार्ड ईजी का कुछ नहीं होगा क्योंकि आज की क्लास आप में से काफ़ी जो स्टूडेंट हैं जो भी लाइब्रेरियन का एग्जाम देने वाले हैं उनके लिए तो बहुत ज़्यादा जो है नंबर गेन कर सकते हैं। ओके, तो आज की current affairs की क्लास हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं और ये जो current affairs के जो है सिर्फ मैंने पॉइंट लिए हैं और इसके जो मॉक टेस्ट हैं वो भी आप लोगों को मिल जाएंगे, ध्यान रखना ऐप पर। आगे जो शुरुआत करते हैं उससे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूं कि जो अभी थोड़ा एक बढ़िया सा ऑफर चल रहा है आप लोगों के लिए, सुमेर सर बहुत ही अच्छा कर रहे हैं आप लोगों के लिए। तो इस कोर्स की ये खासियत है कि इसमें जो है आप लोगों को 100 प्लस टेस्ट सीरीज भी मिलेगी, साथ में आपको कंसेप्ट भी क्लियर किया कराया जाएगा। जो सेकंड पेपर है वो सुमेर सर खुद आप लोगों को पढ़ा, पढ़ा, पढ़ाते रहेंगे क्योंकि ये खुद एक लाइब्रेरियन है और उन्होंने सारे कंसेप्ट को देखा है, बहुत सारे एग्जाम को फेस किया है और साथ में उन्होंने लाइब्रेरियन के क्या क्या स्टेप बन सकते हैं उनके ऊपर जितना एनालाइज करना था उन्होंने किया। उसके बाद में ये क्लासेस आप लोगों के तक पहुंचाई जा रही है। तो साथ में आपको पॉइंट के हिसाब से क्लासेस मिलती रहेगी, टॉपिक भी आपको मिलते रहेंगे और साथ में मॉक टेस्ट जो इतने भी आपके टेस्ट सीरीज हैं हंड्रेड प्लस मिलेंगे। लेकिन साथ में आपको ये भी बता देता हूँ current affairs के जो भी आपके मॉक टेस्ट होंगे, टेस्ट सीरीज होगी वो अलग से मिलेगी, ध्यान रखना है ना। तो यहाँ पर जो 2000 का कोर्स है वो 999 में आप लोगों को मिल रहा है, तो जल्दी से गेन कर लीजिए, बहुत ज़्यादा आपको फायदा मिलने वाला है। साथ में अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी दिक्कत है तो एक नंबर दिया गया है, ये आप इस नंबर पे व्हाट्सअप कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास को, बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे क्योंकि current affairs को बहुत ईजी वे से लेना है और बहुत अच्छे से सीखना है, है ना। देखिए पढ़ना रटना बहुत हो चुका है, अब हम लोगों को क्या करना, कुछ अलग तरीके से सीखना होगा। चलिए मैं पॉइंट्स की तरफ लेके जाता हूं आप लोगों को। देखिए कुछ अच्छी सी चीजें हैं वो आपको बता देता हूं क्योंकि ये क्वेश्चन पूछे गए अभी हाल ही में एग्जाम हुए हैं, है ना, अभी इसी महीने में और पिछले महीने में एग्जाम हुए, तो आप लोगों ने एनालाइज तो जरूर किया होगा क्योंकि आप लाइब्रेरी की तैयारी कर रहे हैं और rsmssb जो पैटर्न बनाता है वही रेगुलर उसके हिसाब से क्वेश्चन आते रहते हैं। तो ध्यान रखना यहाँ पे आपको वही पॉइंट्स मिल जाएंगे जो एग्जाम में आए थे। ओके, राजस्थान में वर्ष 2025 तक सबसे पहला पॉइंट देखिए, एग्जाम में क्या-क्या पूछा जा सकता है उसके ऊपर मैं अंडरलाइन कर रहा हूं। 2025 तक है ना सोलर प्लांट की क्षमता कितनी कर, करने, करने का विचार कर रहे हैं, 30,000, ध्यान रखना 30,000 मेगावाट। क्लियर है? एग्जाम में यही पॉइंट पूछा जा सकता है कि कितना वोट किया जा सकता, मेगावाट किया जा सकता है, और साथ में यह भी पूछा जा सकता है कब किया जाएगा। तो 2025 तक का एक उन्होंने टारगेट रखा है, है ना, 30,000 मेगावाट का। अब यहां पे आता है कि बिजली उत्पादन की क्षमता अभी राजस्थान में है कितनी, क्योंकि अभी देखिए अगर आप जो भी क्वेश्चंस पढ़ते हैं ना उससे रिलेटेड भी क्वेश्चन आ सकता है, वो भी ध्यान रखना जरूरी है। तो बिजली उत्पादन की क्षमता कितनी कर दी गई, 5.72 यूनिट प्रति वर्ग मीटर क्षेत्रफल में। याद रखना अच्छे पॉइंट है, इसमें मैं जहां जहां अंडरलाइन कर रहा हूं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। विश्व का सबसे बड़ा, बड़ा सोलर पार्क, ये राजस्थान जीके का क्वेश्चन है, मैंने साथ में इसलिए ले लिया ताकि आप लोगों को याद भी हो जाए, है ना। राजस्थान जीके की भी जो आपकी मॉक टेस्ट की क्लास है वो भी जल्दी स्टार्ट हो जाएगी, ध्यान रखना। तो विश्व का सबसे बड़ा सोलर पार्क, पार्क कहाँ है, बड़ला है। अब यहां पर दिमाग में आएगा कि बड़ला तो है लेकिन है कहाँ एग्जैक्टली राजस्थान में, तो बता देता हूं ये है जोधपुर जिले में। क्लियर है? जोधपुर जिले में। अब यहां पे अगर आपको तहसील भी पूछ लिया जाए, बहुत मुश्किल है लेकिन पूछ भी लिया जाए तो याद रखना फलोदी। अब ये क्यों है, क्योंकि आप लोगों को पता है फलोदी में बहुत ज़्यादा जो है गर्म मौसम रहता है और वहाँ पे सूरज की किरणें भी बहुत अच्छे से आप लोगों को मिल जाती है, तो सोलर पार्क वहाँ पे एग्जैक्ट बहुत अच्छा पोजीशन पे है, तो बड़ला में वहाँ पे स्टार्ट किया गया। पॉइंट क्लियर कर लिया ना, यहाँ पे ये पॉइंट बन सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए अब यहाँ पे आता है कि सौर ऊर्जा में राजस्थान का कौन सा स्थान है, है ना, ये इंपॉर्टेंट बन सकता है। कारण है इसका क्योंकि देखिए अगर सौर ऊर्जा के बारे में आपको बता रहा हूं तो उसके रिलेटेड भी आसपास के क्वेश्चन को ध्यान से समझना भी जरूरी है। तो सौर ऊर्जा में राजस्थान का जो नंबर है वो पहले स्थान पे है, क्योंकि यहाँ पे करीबन जो 365 दिन होते हैं वहां पे से करीबन 324 दिन, 365 में से 324 दिन आपको यहाँ पे सूरज दिख ही जाएगा, है ना। सूर्य भगवान की बहुत कृपा है राजस्थान पर, तो उससे आप लोगों को क्या सौर ऊर्जा बहुत जो है सौर जितना भी उठा सकते हैं फायदा वो उठा सकते हैं। तो इसलिए गवर्नमेंट यही कर रही है कि सौर प्लांट वहां पे लगा रही है ना। तो सौर ऊर्जा का पहला स्थान है जो अब भी कितना है, 9500 मेगावाट। उन्होंने स्कीम क्या रखी है 2025 तक, देखिए 2022 है तो इतना है, 2025 तक आने वाले तीन सालों में बहुत ज्यादा वो फायदा कर रहे हैं, मतलब 30,000 मेगावाट वो सोलर पावर गेन करने वाले हैं। नेक्स्ट आता है दूसरे नंबर पर आता है कर्नाटका, तीसरे पे आता है गुजरात। इनके पॉइंट याद करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये इतना ज्यादा नहीं पूछा जाएगा। नेक्स्ट आता है विंड ऊर्जा। अब देखिएगा सौर ऊर्जा की बात करी तो आप में से काफी लोग होंगे तो जो सोच रहे होंगे कि राजस्थान में हवा का भी जो प्लांट लगे हुए हैं वो भी तो होना चाहिए, तो ध्यान रखिएगा सबसे पहले स्थान पर आता है विंड ऊर्जा प्राप्त करने के लिए तमिलनाडु सबसे पहले नंबर पे।
सेकंड पे आता है गुजरात और कर्नाटक आता है तीसरे नंबर पर, राजस्थान का कोई लेना देना नहीं है। तो राजस्थान कितने नंबर पे आता है? तो याद रखिएगा राजस्थान आता है फिफ्थ नंबर पर, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अब आता है रूफटॉप सोलर, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज के टाइम में ये बहुत ज्यादा चल रहा है, हर किसी के घर पर ये सोलर प्लांट लग रहा है। तो यहां पर पहले स्थान पर रूफटॉप सोलर आता है, पहले स्थान पर आता है गुजरात में, फिर आता है कर्नाटक और तीसरे नंबर पे आता है राजस्थान। अब यहां पर राजस्थान इससे भी और कुछ अच्छा करना चाहता है, तो वो क्या कर रहा है, एक प्लान लेके आया, एक योजना लेके आया जिसका नाम है रूफटॉप सोलर योजना राजस्थान। क्लियर है? ये एक योजना है जो राजस्थान सरकार स्टार्ट कर रही है। इसमें क्या हो रहा है कि जो फैमिली या जो भी व्यक्ति इसको लगाना चाहता है उसको सब्सिडी मिलेगी। अब कितना है वो थोड़ा सा मैं बता देता हूँ कि फायदे का सौदा है, आप लोगों को साथ साथ में फायदे भी गिनाता रहूंगा, कुछ कुछ आप लोगों को फायदेमंद भी हो सकता है आने वाले टाइम में। ओके, तो रूफटॉप सोलर जो योजना है वो अगर थ्री किलो जो वोट का होगा वो होगा करीबन फोर्टी परसेंट सब्सिडी पे। लेना चाहते हो तो जल्दी ले लेना, है ना। अगर तीन तीन किलो वोट से अगर ज्यादा का अगर आप सोलर प्लांट लेना चाहते हो तो गवर्नमेंट की तरफ जो तरफ से जो सब्सिडी मिलेगी वो मिलेगी आपको बीस परसेंट की सब्सिडी। ये ध्यान रखना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आ, क्योंकि आ, फायदे का सौदा है, ठीक है, जिसको लगाना लगा दीजिए, लेकिन राजस्थान में ये ज़्यादा फायदेमंद रहेगा। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है कि आ, अगला क्या है, राजस्थान में मुख्यमंत्री युवा संबल योजना बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाएगा, ये हंड्रेड परसेंट हो चुका है, युवा संबल योजना, है ना। अब देखिए इसको हाईलाइट में लेके चला जाता हूं, हाईलाइट कर देता हूं क्योंकि आप लोगों को ये याद रखना ही होगा। चलिए अब इसमें क्या है कि ये कब स्टार्ट किया गया, एग्जाम में क्या क्या पूछा जा सकता है, कब स्टार्ट किया गया, जनवरी 2022। इससे पहले क्या सिनेरियो था मैं बता देता हूं। इससे पहले जो मेल और फीमेल कैंडिडेट थे उनको अलग से पेमेंट मिलता था, घर बैठे बैठे आराम से आप पढ़ाई करो, आपको पेमेंट मिलता जाएगा। आप क्या हो, बेरोजगार हो। ये किसको मिलता है, बेरोजगारों को, है ना, जिसके पास रोजगार नहीं है। अभी हम सब यही, आप लोग यही कर रहे हैं ना कोशिश। चलिए, तो अब मेल कैंडिडेट को उस टाइम कितना मिलता था इस डेट से पहले को, तो थ्री थाउजेंड रुपीज मेंबर को मिल रहा था हर महीने, फीमेल को मिल रहा था थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज। अब इसको बढ़ा दिया गया, कितना कर दिया है बता देता हूं, इसको कर दिया गया फोर थाउजेंड रुपीज और यहां पे गया कर दिया गया four thousand five hundred rupees पर कैंडिडेट, है ना, जिसने फॉर्म अप्लाई किया है। अब इसमें एक कंडीशन भी डाली है उन्होंने, कंडीशन क्या डाली है कि आप लोगों को कम से कम चार घंटे क्या करना पड़ेगा, किसी भी गवर्नमेंट जो इंस्टीट्यूट है, है ना, वहां पर आपको काम करना पड़ेगा, वहां पर आपको सर्टिफिकेट भी मिलेगा, है ना, वहां पर आप लोगों को प्रशिक्षित किया जाएगा ताकि आप लोग आने वाले टाइम में कुछ अच्छा कर पाएं। तो ये जो है चार घंटे आप लोगों को गवर्नमेंट जो भी जगह है वहां पे देना पड़ेगा। ये युवा संबल योजना के अंतर्गत आता है, ध्यान रखना। ओके, चलिए नेक्स्ट। ओके, राजस्थान के बीकानेर के गुड्डा में लिग्नाइट सॉरी लिनाइट आधारित नया थर्मल पावर प्लांट लगाया जाएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए क्या क्या इसमें इंपॉर्टेंट है, राजस्थान का बीकानेर, उसमें भी कौन सी जगह, गुड़ा, ध्यान रखना। और गुड़े में बहुत सारी चीजें मैं आपको बताता हूं, क्योंकि गुड़ा एक ऐसी जगह है जहां पे बहुत सारे थर्मल पावर प्लांट करने की योजना भी है और बनाए भी गए हैं। गुड़े को एक, एक गुड़ा एक जगह है, है ना, उस जगह पे अलग अलग उन्होंने जोन बना दिया है, है ना, east west north and south, इस तरह से उन्होंने जोन बना दिए, ध्यान रखना। अब यहाँ पे जो लिग्नाइट आधारित जो नया थर्मल प्लांट है वो वेस्ट में बनाने की कोशिश कर रहे हैं, ध्यान रखना। कहां पर, पश्चिम की तरफ, वेस्ट की तरफ। ओके, नया थर्मल प्लांट बनाने की कोशिश कर रहे हैं, यह है बीकानेर गुडा में। राज्य सरकार ने राजस्थान विद्युत उत्पाद निगम, निगम के द्वारा, राजस्थान विद्युत उत्पाद निगम और साथ में राजस्थान ऊर्जा विकास निगम और उसके साथ में राजस्थान माइंस एंड मिनरल को साथ में जोड़कर उन्होंने बोला कि जल्दी से आप लोग क्या कीजिए, इसमें रोड मैप बना लीजिए, उसके बाद में हम लोग यहाँ पे प्लांट लगा देंगे, है ना। ये बहुत बड़ा है क्योंकि गोडा वेस्ट में तीस लाख प्रति टन लिग्नाइट उत्पादन क्षमता की माइनिंग की जा सकती है, ध्यान रखना, है ना। इतना ज्यादा माइनिंग हो सकती है जहां पर आप लोगों को क्या होगा, अब इसमें फायदा क्या होगा मैं बता देता हूं। इससे क्या होगा, आपको सस्ती क्या मिलेगी, लाइट्स मिलेगी, इलेक्ट्रिसिटी क्या मिलेगी, सस्ती मिलेगी। ओके, बिजली बहुत सस्ती मिल जाएगी, इससे राजस्थान में बहुत ज्यादा फायदा होने वाला है। अब केंद्र सरकार का नेवेली लिनाइट कॉर्पोरेशन गुडा पूर्व में पहले से ही चल रहा है। देखिए देखिए आप थोड़ा सा ध्यान रखना, नेवेली लिनाइट कॉर्पोरेशन इसके द्वारा गुडा पूर्व में, गुडा देखो मैंने अभी अभी, अभी क्या बताया था, अलग अलग उसको पार्ट कर दिया गया, पूर्व अलग कर दिया गया, पश्चिम अलग कर दिया गया, इसमें से थोड़ा थोड़ा जो है लिनाइट हर जगह से यहाँ पे मिल रहा है, तो इस हिसाब से उन्होंने यहाँ पे संयंत्र बना दिए। तो बिजली संयंत्र यहाँ पे क्या बन गया है, गुडा पूर्व में पहले से ही केंद्र सरकार इसको चला रही है, ध्यान रखना। और अभी जो राजस्थान है वो क्या कर रही है, वेस्ट गुडा में लिनाइट के जो है कारखाना ये संयंत्र बनाने की कोशिश कर रहा है, जिसमें आपको बिजली सस्ती मिलेगी, ध्यान रखना। अब पॉइंट ये है कि राजस्थान को है ना खनिजों का अजायबघर कहा जाता है। ये पहले एग्जाम में पूछा जा पूछा जाता था, जब हम लोग बात करते हैं कांस्टेबल के एग्जाम में, वहां पे पूछा जा सकता है इस तरह का। तो अब हम लोगों को थोड़ा सा ऊपर उठना पड़ेगा। राजस्थान का अजायबघर बिल्कुल सॉरी जो खनिजों का अजायबघर है वो राजस्थान जरूर है, लेकिन साथ में आपको बता देता हूं, अब यहां पे पॉइंट आया बीकानेर का। तो बीकानेर में कुछ चीजें हैं जो और भी ज्यादा उत्पाद होती है, मैं बता देता हूं कौन कौन सी है ना। सबसे पहले बात करता हूं जिप्सम की।
ठीक है, जो होता है जामसर में। ये बीकानेर में, ध्यान रखना, जामसर है बीकानेर में। ये देश की सबसे बड़ी खान है, ध्यान रखना, देश की सबसे बड़ी खान है जामसर में, और यह है जिप्सम की। ओके, नेक्स्ट आता है तांबा। बीकानेर में और क्या मिलता है? तांबा, ठीक है, तांबा मिलता है बीदासर में, जो बीकानेर में ही है। उसके आ, आ, उसके अलावा बेंटोनाइट, बेंटोनाइट भी कहां मिलता है? बीकानेर में। ओके, ये तीन पॉइंट है राजस्थान जीके की, थोड़ी थोड़ी मैं आपको प्रैक्टिस करवा रहा हूं ताकि थोड़ा याद रहे। साथ में आपके क्या पता आपके साइंस के भी क्वेश्चन आ सकते हैं, तो मैं उसके लिए कुछ चीजें बता देता हूं। जो लिग्नाइट है, ठीक है, लिग्नाइट जो बोलते हैं, ये कोयले की कहते हैं ना सबसे नीचे वाले में से जस्ट ऊपर वाला ही एक अच्छा सा कार्बन का उत्पादक करता है, है ना। इसमें कार्बन की जो मात्रा होती है ना, ये एक तरह का कोयला होता है, ध्यान रखना, है ना। इसको क्या बोलते हैं? लिग्नाइट को बोलते हैं भूरा कोयला। कौन सा? भूरा कोयला। लिग्नाइट को भूरा कोयला बोला जाता है। और ये कार्बन की इसकी जो मात्रा होती है वो होती है 25 से लगाकर 30% के बीच में, ध्यान रखना, ये भी इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छा है। नेक्स्ट आगे चलते, चलिए आगे आता है कि कवि साहित्यकार मिठेश निर्मोही को, अरे बहुत इंपॉर्टेंट है ये, है ना। आ, मुझे लगता है आ, मुझे क्या लगता है आ, ये जो है क्वेश्चन पूछा गया है, है ना, आ, जो अभी एग्जाम हुए थे कंप्यूटर निर्देशकों का, उसमें मिठेश निर्मोही के बारे में पूछा गया था, ध्यान रखना। तो मिठेश निर्मोही 2021-22 का जो है साहित्य अकादमी का पुरस्कार मिला है, है ना, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए, मिठेश निर्मोही को वर्ष 2020-21 का मातुश्री कमला गोयनका राज, राजस्थानी साहित्य पुरस्कार भी प्रदान किया गया। क्लियर है? राजस्थान साहित्य अकादमी के अध्यक्ष कौन है, यह भी इंपॉर्टेंट है, बहुत जरूरी है, यह है डॉक्टर चंद्रशेखर कंबार। क्लियर है? अब सबसे बड़ी जो चीज आती है कि मिठेश निर्मोही को तो मिल चुका है साहित्य अकादमी पुरस्कार, तो उनकी वो बुक कौन सी थी, किताब कौन सी थी, ये बहुत ज्यादा जरूरी है। तो इनकी जो कृति है वो है मुक्ति, याद रखना मुक्ति बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है, है ना। फिलहाल तो ये पूछा गया था कि साहित्य अकादमी का पुरस्कार किसको मिला है, अब मुक्ति के बारे में पूछा जा सकता है, है ना, ध्यान रखिए। नेक्स्ट, राजस्थान सरकार द्वारा संचालित इंदिरा रसोई योजना बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, है ना। इसमें राज्य सरकार द्वारा देय अनुदान राशि को 12 से बढ़ाकर 17 कर दिया गया। पहले गवर्नमेंट 12 रुपए उन जगहों पे दे रही थी, है ना, करीबन तीन सौ अट्ठावन जगह हैं अभी फिलहाल जहां पर ये इंदिरा रसोई योजना चल रही है। अब गवर्नमेंट कोशिश कर रही है उसको 1000 तक लेके जाने की, है ना। 1000 यहाँ पर जो है आपको रसोई योजना मिल जाएगी, वहां पर काफी लोगों को फायदा होगा जो गरीब तबके के हैं उनको।
तो पहले यहाँ पे क्या होता था कि बारह रुपए गवर्नमेंट दे देती थी उनको, और अब जो है थोड़ा बढ़ा दिया गया क्योंकि अभी थोड़ा खर्चा भी बढ़ गया है, है ना, गैस के भी दाम बढ़ गए हैं, और इस हिसाब से उन्होंने भी ये कर दिया। तो अब ये जो थाली होगी वो पच्चीस रुपए की होगी, जिसमें से सत्रह रुपए गवर्नमेंट देगी और आठ रुपए आपकी जेब से जाएगा। बस ये इतना सा है, ठीक है। तो इंदिरा रसोई योजना के तहत ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है और बहुत इंपॉर्टेंट भी है। और कितनी जगहों पे चल रहा है? तीन सौ अट्ठावन जगहों पे, ये भी आप लोगों को ध्यान रख लेना है। जनवरी 2022 को बहुत इंपॉर्टेंट मंथ है, ध्यान रखना, क्योंकि इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं। चौदहवें जयपुर इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल, यहां पे ध्यान रखना जी I F F, सो जिफ बोला जाता है। और काफी बार एग्जाम में ये पूछा जा सकता है कि जिफ कहां पे हुआ था या कब हुआ था, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके पुरस्कृत होने वाली फिल्मों की सूची जारी कर दी गई है। अब ये कितना था ये ध्यान रखना, चौदहवां था इस बार जिफ इंटरनेशनल जो ये फेस्टिवल होता है। इसमें अब क्या हुआ था, चौदह जो अलग अलग श्रेणियों की मूवीज थी, करीबन एक सौ सत्ताईस फिल्में थी, उनको इनाम दिया गया, पुरस्कृत दिया, पुरस्कृत किया गया। अब इनमें से कौन कौन सी थी पहले मैं बता देता हूं। बेस्ट शॉर्ट फिल्म में अब अवार्ड मिला है वॉशिंग मशीन को, पहले ध्यान रखना है ना। आनंद सिंह चौधरी इसके निर्देशित निर्देशित इन्होंने किया था इसको, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ध्यान रखना, निर्देशित को याद रखना इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये ध्यान रखना। दूसरी थी लाठी, तीसरी थी द मेकअप आर्टिस्ट, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। अब film script writer Javed Siddiqui को इस बार को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड उनको दिया जाएगा, ये उन्होंने घोषणा की थी, है ना, उस टाइम की, उस डेट की। तो याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, जो जो मैंने पॉइंट की लिखे हैं या हमने अंडरलाइन किए हैं वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्लियर? नेक्स्ट है, नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि जनवरी 2022 में नगरीय विकास विभाग की जारी अधिसूचना के अनुसार ग्राम पंचायतों को भूमि आवंटन का जो अधिकार है अब किसको दे दिया गया, कलेक्टर साहब को दे दिया गया। अब जो कलेक्टर साहब हैं वही इसकी देखरेख करेंगे। उससे पहले कौन क्या कौन कर रहे थे, विकास प्राधिकरण और जेडीए, इनके द्वारा ही ये पास किया जाता था। जहां पे ग्रामीण पंचायत में जितनी भी भूमि हुआ करती थी उसका आवंटन कौन करते थे, ये करते थे, लेकिन अब कलेक्टर साहब कर रहे हैं, ध्यान रखना। ये भी कब हुआ, जनवरी 2022 को, बहुत इंपॉर्टेंट मंथ है ये। नेक्स्ट आता है चूरू, सॉरी राजस्थान में अलग अलग जगह है, अलग अलग डिस्ट्रिक्ट है, चूरू, करौली एंड सवाई माधोपुर, वहां पे क्या मिला है, पोटास। मैंने क्या बोला अभी, राजस्थान क्या है, अजायबघर है खनिजों का। ओके, तो वहां पे बहुत सारे ऐसी चीजें मिल रही हैं। नेक्स्ट पॉइंट, ओके, दिसंबर 2021 में जोधपुर में प्रदेश की पहली, बहुत इंपॉर्टेंट, जोधपुर में प्रदेश की पहली 108 बाइक एम्बुलेंस सेवा शुरू कर दी। देखो एम्बुलेंस तो थी, ठीक है, 108 पे अब बाइक एम्बुलेंस भी मिलेगी, ताकि जो सुविधाएं हैं जनता को सुविधाएं बहुत आराम से मिल जाए और जितना जल्दी हो सके उनको जो है ट्रीटमेंट मिल सके, इसलिए उन्होंने ये स्टार्ट किया है, वो भी जोधपुर में। अब जल्दी ही ये अलग अलग डिस्ट्रिक्ट में भी स्टार्ट करने की योजना बना रही है गवर्नमेंट। नेक्स्ट क्या है, चलिए 9 जनवरी 2022 को डेट सेव कर लीजिए, राजस्थान सरकार गृह विभाग द्वारा कोरोना की तीसरी लहर, अब देखिए तीन लहरें आ चुकी है, तीसरी लहर के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए उन्होंने क्या किया, पाबंदियां लगा दी गई है ना। याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पिछली बार जब, जब सेकंड फेज था कोरोना का, उसके बाद में जितने भी एग्जाम हुए थे उसमें डेट पूछी गई थी, इस बार भी पूछी जा सकती है, कुछ भी भरोसा नहीं है, ध्यान रखना। तो यहाँ पर ये जो राजस्थान सरकार द्वारा डेट क्या है, 9 जनवरी 2022 को ये उस टाइम जो है जन पाबंदी लगा दी गई थी, आप लोगों को ये आराम से पता होगा। चलिए क्लियर हो गया। अब इसके जो मॉक टेस्ट हैं वो भी आप लोगों को ऐप में मिल जाएंगे। यहाँ तक आप लोगों के पॉइंट मैंने क्लियर कर दिए, छोटी सी क्लास थी और आप लोगों के लिए इतने भी बहुत इंपॉर्टेंट मैंने पॉइंट्स दे दिए हैं। तो आज की क्लास छोटी जरूर हुई है, लेकिन ये एक हम लोग कहते हैं प्रैक्टिकल की तरह था, ताकि आप लोगों को से हम लोग कमेंट के थ्रू ये जान सकें कि ये क्लास आप लोगों को कैसी लगी, क्योंकि आने वाली जो क्लासेस हैं हम लोग कुछ उसमें नया करने वाले हैं। लेकिन साथ में ये भी हमें मान रहा हूं कि आप लोग जो कमेंट करेंगे ना उसमें मुझे पता चलेगा कि आप लोगों को और क्या चाहिए, है ना। आने वाली क्लासेस में हम लोग और भी अच्छा कुछ करने वाले हैं। साथ में आप लोगों को बता दूं, अगर आप लाइब्रेरियन की तैयारी कर रहे हैं और आप बहुत अच्छे तैयारी करना चाहते हैं तो ऑनलाइन स्कूल इंडिया ऐप आप लोगों के लिए ही बना है, क्योंकि यहाँ पर जो है सुमेर सर के द्वारा बहुत अच्छे से आप लोगों की तैयारी करवाई जा रही है। साथ में आपको current affairs और राजस्थान जीके भी जल्दी शुरू करा दी जाएगी। और current affairs जो जैसे कि आप लोगों को मैं बता रहा हूँ कि इस तरह से हम लोग कुछ नया करने वाले हैं और आप लोगों के लिए बहुत बेहतरीन क्लासें लाने वाले हैं। ओके, साथ में जो ये ऑनलाइन स्कूल इंडिया जो ऐप है आप लोगों के लिए मील का पत्थर साबित होने वाला है। ओके, तो तैयारी करते रहिए जमकर, और साथ में online sorry OSI for library science जो यूट्यूब चैनल है उसको भी सब्सक्राइब कर देना। साथ में कमेंट करके ये जरूर बताना कि क्लास कैसी लगी, है ना, क्योंकि हम लोगों को कुछ ना कुछ नया चेंजेस करते रहना है और आप लोगों को नया नया कुछ ना कुछ सीखना है। ओके, चलिए मिलते हैं आप लोगों से, तब तक हंसते रहिए, खुश रहिए। मैं अगली क्लास में और उम्दा तरीके से हम पढ़ते रहेंगे। Thank you very much.